आप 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 आपके साथ जो मैंने शेयर करना है वो एक समझ लें के जिन लोगों को अगर एकनी का इश्यू है तो उनके लिए तो ये एक बहुत इंपॉर्टन वीडियो है और अगर वो देखेंगे तो ये उनके लिए बहुत फाइदेमन्द होने वाली है अच्छा इसमें समझें के हम एक ट्रीटमेंट या एक मिनी फेशल जो है जो आपको दो तीन स्टेप्स में हम इसको करेंगे और उसके बाद हम इसको तकरीबन एक चैलेंज के तोर पे लेंगे कि अगर हम इसको तकरीबन दो हफते तक करेंगे और शुरू में हम आप इसको जो है तीन दिन जो है वो मसलसल करेंगे और उसके बाद हम एक दिन के गैप से भी इसको कर सकते हैं और फिर उसके बाद आप देखिएगा कि यह किस तरह से आपकी हल्की फल्की एक्नी और एक्नी की वज़ासे जो आपके फेस पहले हम यह बताएं आपको यह जो एक्नी का ट्रीट्मेंट है इसमें सबसे मज़ए की बात यह है कि ये बहुत ही सिंपल तरीन जो कह लें आपके आपके घर में मुझूद चीज़ें जो किचन में आपको मिल जाएंगी उनके साथ हम करेंगे और ऐसे इसके बहतरीन रिजल्ट मिलेंगे कि जो आगर आप पॉलर से बहुत इसके जो ट्रीटमेंट फेशिल्स कराते हैं शायद उस तरह से भी मतब़ा आपको ना मिल सके जो हमें इससे रिजल्ट मिलेगा मसूर की डाल जो है जैसे आपको पता ही होगा हर बंदे को कि ये घर में हम जो अपने हमारी जो डाइट का एक हिस्सा होती है और ये बहुत फाइदे मन्द होती है उसी डाल को हमने लेना है और उसको साफ करके उसको ग्राइंडर में पीस के इसका बिल्कुल हम पाउडर कर लेंगे और फिर उसके बाद हम इसको चान लेंगे चान लेंगे इसलिए क्योंकि ये बिल्कुल दाहिरा घर में अगर आप इसको पीस रहे हैं तो बिल्कुल powder form में नहीं मलेगी आपको और इसके अंदर चोटे जो particles हैं वो रह जाते हैं जो आपकी skin के ओपर rash करते हैं तो इसलिए हमने उसको चान लेने हैं और वो मोटे particles को दुबारा grind कर लेने हैं और इसी तरह चानते जाना है जब तक के हमें बिल्कुल सारा यह fine powder इसका नहीं मिल जाएगा और इस powder को हमने एक ही दफा बना के और एक glass bottle में मैंने इसको यह देखें इसको save कर लिया है ठीक है अब इस दाल के साथ हम करेंगे आज का facial अच्छा अब इसमें जो इसका जो पहला step है इस facial का वो है किसी भी यानि कि आप कोई भी treatment जब आप face पे करते हैं तो आपको पता है कि उसके लिए हमारी skin जो है वो बिल्कुल साफ सुथरी होनी चाहिए वो इसलिए क्योंकि एक साफ सुथरी skin के ओपर हम जो भी बाद में step follow करते हैं जो भी हम अपने कुछ भी ingredient लगाते हैं तो वो बहुत अच्छे से अंदर तक penetrate होती है और अपना काम करती है तो इसके लिए यह देखें जो बैने आपको पिछली वीडियो में बनाना बताया है यह homemade DIY face wash है तो हम सबसे पहले क्या करेंगे हम face wash जो है थोड़ा सा अपने हाथ पे लेंगे और इसके साथ हम बिल्कुल इसको समझ लें कि आप पानी के साथ इसको पिछे आप हाथ पी इसका paste एक बनाएंगे और यह paste जो है बना के आप इससे अपने face के उपर पूरा cleansing करेंगे यह देखें यह मैंने हाथ के उपर इसको थोड़ा पानी डालके और इसका बिल्कुल पतला सा paste बना लिया है अचा इस paste का जो है यह फाइदा होता है कि आप इसको जिस तरह के किसी भी जार में इस face wash को बना के बेशक अपने washroom में ही रख लीजिए ताके आपको इसको ज्यादा वो जब हम लंबे चोड़े चकरों में रहते हैं कि इसको बकायदा हम इसी बाउल में इसका paste बनाएंगर करेंगे तो सुस्ती में हम अखसर इसको यूजी नहीं करते तो इसलिए आपने इसको हाथ पर थोड़ा powder लेना है और इसके ओपर थोड़ा पानी डाल के इसको बिल्कुल पतला करके अपने face पर जिससे आप face wash से अपना face को clean करते हैं आपने बिल्कुल इससे भी वैसे ही कर लेना है यह देखें जब इसको मैं आपको हाथ पर प्लाई करके दिखाती हूँ कि इसको आपने हाथ पर अच्छे से पानी लगा लगा कि इसको आपने पूरा ऐसे मसाज करना है ताकि आपका जो जब आप तो जाहर इसको face पर करेंगे ना तो आपने इसको face पर ऐसे बिल्कुल अच्छे से इसका मसाच करना है ताकि कहीं पे भी जो आपकी स्किन के अंदर डर्ड या इंप्यूरिटीज या कोई मेकप जो अगर किया हो तो उसके कुछ बच जाते हैं तो वो सब अच्छे से क्लेन हो जाए आपने इसको मतलब समझ लें के एक दो मिनिट लगा के अच्छे से फेस वाश करना है ठीक है अब यह हमारा हो गया पहला स्टेप फेस वाश का अब मैं यह जो है हाथ को साफ करके तो आती हूँ यह देखें यह मैंने इसको मतलब मिसाज करके तो इसको मैंने साफ पानी से बिलकुल साफ कर लिया है ठीक है अब यह आपने पूरा जो स्टेप है यह अपने फेस पे करना है और फेस को अच्छे से इस फेस वाश से वाश करके और इसको साफ कर लेना है ठीक है यह हो गया ह हमारा पहला step क्योंकि पहले step में हम अपनी skin को clean करके एक neat clean जो skin है वो लेंगे जाकि इसके ओपर हम अपनी अगली product से अपप्लाई करते हैं तो वो अच्छा जो है वो इसका है कि जिसमें हमने जैसे यह मैंने आपको बताया ना यह दाल हमने पहले यह बना के रख लेना इसका powder ठीक है अब हमने क्या करना है यह दाल एक चमच जो है वो एक टेबल स्पून समझ लें दूद में अगर वो रो मिल्क हो तो फिर वो बहुत ही अच्छा है लेकिन अगर रॉम नहीं है तो आपने यह नहीं करना के अप इसको नाव मिनाए आपने सिंपल जो बॉइल्ड मिल्क है क्योंके देखें डाल जो होती है वो चुके थोड़ी मतलब कहलें आप उसको कि सक्त उसमें होता है जो बेशक कि हमने इसको powder form में किया है लेकिन फिर भी उसमें एक सक्ती सी होती है जब हम इसको दूद के अंदर भी गोएंगे तो वो डाल बिल्कुल soft हो जाएगी और जब फिर हम उसको पने face पे लगाएंगे तो वो हमें कोई problem नहीं करेगी ठीक है अब हमने क्या करना है हमने इस जो है यह हमारे एक cleanser तियार किया है ठीक है पहला step था हमारा face wash दूसरा step जो है यह cleanser है अब यह cleanser जो है यह हमने इसमें एक तो मसूर की डाल है दूसरा दूद है दूद के अंदर आपको पता लेक्टिक एसिड होता है और लेक्टिक एसिड जो आप जितनी market से भी products लेते हैं cleansing के लिए उन सब में वो शामिल होता है और यहां पर यह हमें बिलकुल अपनी real form में अगर मिल रहा है तो यह जहर है बहुत बहुत बहुतरीन है इसलिए इसको हम cleanser के तौर पर इस्तमाल करेंगे और इसको जब हमने 10 मिनट भी भो लिया उसके बाद हमने इसको अपने face पे लगाना है ठीक है और इसको हलका सा massage करना है और massage करने के बाद हमने इसको 10 मिनट के लिए face पे छोड़ देना है अप्लाई करके जी तो जब हमने इसको face पे अप्लाई करके 10 मिनट के लिए छोड़ दिया तो 10 मिनट के बाद हमने क्या करना है कि यह जो हमने थोड़ा सा इसमें यह cleanser बचाया था यह हमने लेना हाथ पे यही मसूर की डाल और दूद का वला मिक्सिर का और यह हमने दुबारा face पे अप्लाई करके और बिल्कुल हलके हाथों से मसाज करना है अब इसमें जो याद रखने वाली बात है वो यह है कि आपने जो face पे जब इसको अप्लाई करना है तो जो आपने मसाज करना है क्योंकि यह जो आज का जो facial treatment है यह हम करें acne prone skin के लिए जिनकी skin के ओपर acne हो जाती है यह हलकी पुलकी acne अभी भी मौजूद है यह उसके जो scars हैं तो acne वाली skin के ओपर पता है आपको कि हम बिल्कुल भी मसाज नहीं करते तो हमने उसमें क्या करना है कि हमने सिर्फ face के ओपर उसको लगाके और 10 मिनट के लिए छोड़ देना है और 10 मिनट के बाद हमने बिल्कुल हलके हाथों से पूरे face पे जैसे आप face wash का मसाज करते हैं सेम उतने ही pressure से हमने हलका हलका face के ओपर इसको हाथ गीले करके तो इसको रप करना है और जिससे यह बिल्कुल आपका जो है यह mixture वह दुबारा से नरम हो जाएगा और उसके बाद आपने क्या करना है कि आपने इसको यह देखें साफ कर देना ठीक है और यहां फिर आप ऐसे भी कर सकते हैं कि आप face को wash कर लीजिए ठीक है अब यह हो गया हमारा इसमें जो second step पहले हमने face wash किया उसके बाद यह cleanser जो हमने मसूर की डाल के powder और दूद से बनाया था यह हमने apply करके 10 minute के लिए छोड़ा अब उसको साफ करने के बाद इसमें तीसरा step जो करेंगे वो है एक mask या एक pack बनाना तो हम आपको बताते हैं कि हम वो pack कैसे बनाएंगे एक हम ball लेंगे जिसमें यही जो हमारा आज का main ingredient है यानि मसूर की डाल का powder वो हम एक spoon लेंगे यह देखें और यह एक spoon मसूर की डाल के powder के अंदर हम डालेंगे rose water अब यह rose water हम इतना डालेंगे कि यह paste बन जाए ठीक है यह देखिए इसमें हमने तकरीबन 1 teaspoon जो है वो rose water डाला और इसमें जो तीसरी चीज डालेगी वो होगी यह rose powder ठीक है अब इसमें तकरीबन हम 1 फॉर्थ जो टीस्पून है वो डालेंगे rose powder का और यह powder डाल के हम इसका एक अच्छा सा paste बनाएंगे यह देखिए अब यह जो हमारा एक face pack या face mask जो है वो तयार हो जाएगा और इसको हमने लगाना है अपने face के ओपर ठीक है जो face हमने साफ किया था उसके ओपर हम इस mask को लगा देंगे और पिर इसको दुबारा हमने 15 minutes के लिए रखना है अब यह 15 minutes के लिए हमने इसको रखना है 15 से बिलकुल कम time नहीं देना आपने 15 से 20 minutes वाप कर सकते हैं लेकिन 15 से कम नहीं कीजिएगा time ठीक है अब 15 minutes के बाद हम क्या करेंगे कि इस mask को साफ बिलकुल यह देखें साफ कर लेंगे और उसके बाद हम जो इसको अपना last step करेंगे वो यह कि हम यह देखें aloe vera gel लेंगे और tea tree oil लेंगे यह tea tree oil भी आपको किसी भी pharmacy से हैं किसी भी store से बिलकुल असानी से मिल जाएगा ठीक है और aloe vera तो आपको पते है मेरे हाल में हर घर में ही होता है तो aloe vera और tea tree oil लेके अब हमने करना क्या है कि जो tea tree oil है इसका बिलकुल आपने एक drop लेना है ठीक है यह जिखें जैसे मैं आ active acne होगी वहां पर मैं यह tea tree oil लगाऊंगी और उसके उपर फिर मैं यह aloe vera लगा के यह देखें तो मैं पूरे face पे इसको हलके बिलकुल हाथों से इसको एब्सॉप कर दूँगी और बस यह थोड़ी देर में जब आप इसको लगा के छोड़ेंगे तो आपको पता है aloe vera थोड़ी देर में बिलकुल skin के अंदर penetrate हो जाता है और आपकी skin जो है वो बिलकुल hydrated, moisturized और बिलकुल आपको लगेगा ही नहीं कि कुछ आपने उसके उपर लगा है वो आपको ऐसे फील होगी तो यह आपने ऐसे करना है और यह उसके बाद आपने सो जाना है और सुबह patients रखनी पड़ती है और इसमें मतलब थोड़ा में time देना पड़ता है तो आपने तक तक पूरे treatment को यह mini facial को आपने apply करना है अपने face पे जिसमें आपने शुरू के तीन दिन तो regular करना है उसके बाद आप एक दिन के gap से एक दिन करेंगे और फिर उसके बाद अपने results जो है कि मतलब next भी मैं आपके लिए acne से related और open pores को लेके और काफी जबर्दस वीडियो लाओंगी और इन्शाला पहले मुझे आप इसका बताईएगा कि यह आपको कैसा लगा ओके लाफेस